नमस्कार, मैं हूं शेखर। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
गुरुवार 13 अक्टूबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार उन्नासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत 1944, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास रबीउल अव्वल की 16 तारीख, अयन दक्षिणायन, ऋतु शरद, मास कार्तिक।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
shubh tithi चतुर्थी रिक्ता संज्ञक तिथि रात्रि तीन बजकर नौ मिनट तक, तदंतर पंचमी पूर्णा संज्ञक तिथि है। चतुर्थी तिथि में शत्रु मर्दन, बंधन, जहर, शस्त्र प्रहार, अग्नि लगाना आदि कार्य सिद्ध होते हैं। शुभ व मांगलिक कार्य शुभ नहीं होते, पर पंचमी तिथि में समस्त शुभ व मांगलिक कार्य करने चाहिए।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर होगा।
नक्षत्र कृतिका मिश्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र शाम छह बजकर इकतालीस मिनट तक, तदंतर रोहिणी ध्रुव उदरमुख संज्ञक नक्षत्र है। कृतिका नक्षत्र में सभा, साहस, अग्निग्रहण, शत्रुनाश व विवाह आदि कार्य करने योग्य हैं। रोहिणी नक्षत्र में पौष्टिक विवाह आदि मांगलिक कार्य शुभ होते हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग सिद्धि नामक नैसर्गिक शुभ योग दोपहर बाद एक बजकर चौवन मिनट तक, तदंतर व्यतिपात नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। व्यतिपात नामक योग की समस्त घटिया सभी शुभ कार्यों में सर्वथा वर्जित है। विशिष्ट योग यमघंट नामक अशुभ योग सूर्योदय से शाम छह बजकर इकतालीस मिनट तक है। यमघंट नामक योग में विशेष रूप से यात्रा आदि शुभ नहीं होती। करण बव नामकरण दोपहर बाद दो बजकर तीस मिनट तक, तदोपरांत बालव व कोलवादी करण है।
दोस्तों अब बारी है आप जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन।
व्रतोत्सव आज करवा चौथ, करक चतुर्दशी, चंद्रोदय जयपुर में रात्रि आठ बजकर इक्कीस मिनट पर, दशरथ चतुर्थी तथा विश्व दृष्टि दिवस।
अब आपको बताते हैं आज चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा होगा।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि वृष राशि में है। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन दोपहर बाद एक बजकर छियालीस मिनट पर शुक्र चित्रा नक्षत्र में प्रवेश करेगा। दिशाशूल गुरुवार को दक्षिण दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है, पर आज वृष राशि के चंद्रमा का वास दक्षिण दिशा की यात्रा में सम्मुख रहेगा। यात्रा में सम्मुख चंद्रमा धन लाभ कराने वाला व शुभ माना जाता है। राहु काल गुरुवार को दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट से अपराह्न तीन बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्य आरंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं आज के शुभ मुहूर्त और shreshth choghadiye, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम रहेगा।
शुभ मुहूर्त। उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योग अनुसार आज किसी शुभ व मांगलिक कार्य आदि के लिए शुभ व शुद्ध मुहूर्त नहीं है। shreshth choghadiye. आज सूर्योदय से प्रातः सात बजकर पचपन मिनट तक शुभ, पूर्वाहन दस बजकर सैतालीस मिनट से अपराह्न तीन बजकर पाँच मिनट तक क्रमशः चढ़ लाभ व अमृत तथा शाम चार बजकर इकतीस मिनट से सूर्यास्त तक शुभ के shreshth choghadiye हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर पचास मिनट से दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्य आरंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम उ, ए, ओ, वा आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि वृष है। वृष राशि के स्वामी शुक्र है। इनका जन्म स्वर्णपात से है। सामान्यतः ये जातक मित्रता बढ़ाने व अपना काम निकालने की कला में सिद्धहस्त होते हैं। ये जातक सुंदर, सत्य और मृदुभाषी, होशियार, दृढ़ प्रतिज्ञ होते हैं। इनका भाग्योदय 28 से 30 वर्ष की आयु तक। वृष राशि वाले जातकों को संतान संबंधी चिंता अधिक रहेगी। घर में अशांति का वातावरण रह सकता है।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िए और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम हमेशा आपसे कहते हैं कि ये ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आपका आज का दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।